Hello students, तो आगे बेटे अब हम स्टार्ट कर रहे हैं formula based on cardinality of sets जैसे आपने पहले cardinal number सुना था ठीक है ना, cardinal number के बारे में सुना था हमने starting में आपको बताया था cardinal number क्या होता है तो मज़र set के पास कितने element हैं अगर मालो किसी set के पास 4 element है हम कह देते हैं कि उस set का जो cardinal number है वो 4 है, तो अब हम आपको cardinality of sets के उपर कुछ formula बता रहे हैं और यहां से आपको 5 or 6 marks का question आएगा ठीक है, पहला formula आपको याद होना चाहिए number of element in A union B कि A union B के element निकालने का formula क्या होता है बहुत important formula है यह होते बिटे number of element in A plus number of element in B minus number of element in A intersection B इसे हम Vane Diagram से prove भी कर सकते हैं लेकिन फिलाल याद करिए कि number of element in A union B का formula क्या है तो number of element in A union B equals to number of element in A plus number of element in B minus number of element in A intersection B यह formula है अच्छा होता क्या है कि आप बच्चों की क्या आद होती है कि आप समझ रहे हो कि यह formula A union B के element निकालने के लिए कि हम कभी आपको बोलें बताओ भई A union B में किसे element तो उसके लिए formula नहीं बिटे आपको इस तरह से समझना चाहिए कि इस formula में चार चीज़े है क्या चार चीज़े है इस formula में बचा A की बात हो रही है A के element की बात हो रही है B के element की बात हो रही है number of element in A number of element B number of element in A union B number of element in A intersection B यहाँ चार बात में हो रही है A, A की जगा तलको कुछ भी हो सकता है B, B की जगा कुछ भी हो सकता है A है, B है उन दोनों का union है और उन दोनों की intersection है तो जब हम question form करेंगे बेटा तो क्या करेंगे हम किसी question में मैं आपको A दे दूँगा B के element बता दूँगा A के element बता दूँगा A intersection B के element बता दूँगा और आपसे A union B के element बता दूँगा पूर सकता हूं लकिन किसी question में मेरा दिल करेगा तो मैं आपको A union B के element बता दूँगा A के element बता दूँगा A intersection B के element बता दूँगा और आपसे B के element पूछ लूँगा तब यही tutorials लगीगा क्योंकि ये फॉर्मुला चार चीज़ों में हैं और जब क्वेस्टन हम फॉर्म करेंगे तो कैसे क्वेस्टन कैसे क्वेस्टन करेंगे इन चार में से कोई तीन चीज़ें आपको दे देंगे और चौती चीज़ें निकालने को बोलेंगे अब चार चीज़ें क्या है? एक A है, एक B है, एक उनका यूनियन है, एक उनकी इंटरसेक्शन है अब हम कहरेंगे क्या? इन चार में से तीन चीज़ें बता देंगे मैंने आपको A उनिन B बता दिया, मैंने आपको A बता दिया, मैंने आपको B बता दिया तो मैं आपसे क्या पूछूँगा? मैंने आपको A union B भी बता दिया A भी बता दिया B भी बता दिया तो मैं आपसे क्या पूछ सकता हूँ? वे A intersection B बताओ समझ लगी? तो फॉर्मूला ये कताई ही समझना है आपने कि ये A union B के element निकालने का फॉर्मूला है बताओ ये फॉर्मूला चार चीज़ों में है A, B, A union B और A intersection B और कॉस्टम में क्या होगा? इन चार मेंसे कोई तीन चीज़ें हम आपको बता देंगे और चौफी चीज़ निकालने को बोलेंगे क्लियर हो गया? जरा ध्यान से समझना है देखो बेटे अब A union B का मतलब तो मैं आपको समझाई चुका हूँ फिर से बताऊंगा क्योंकि अब आपके पास statement के question गाएंगे और statement में आपको mathematics बनाना है अब statement जैसे आपको क्या statement आजाएगी बेटा? जैसे आपको question आ गया बच्चे इस तरह से question आ जाएगा find A और B कभी मैं आपको कह दूँ find A और B तो और का मतलब mathematics में union है अगर मैं आपको कहता हूँ find A और B इसका मतलब मैं आपको क्या निकालने को बोल रहा हूँ? A union B निकालने को बोल रहा हूँ कभी मैं आपको कहा दूँगा find A and B क्या बोल रहा हूँ? find A and B और and का mathematics में, sets में and को हम किसे लिखते हैं बटा? intersection से लिखते हैं तो अगर मैं आपको कहूँगा find A and B तो आपको क्या निकालने है? A intersection B दिखो मैं फिर कह रहा हूँ A और B तो हमारे दिये नाम है question में A और B नाम replace हो जाएंगे जैसा question होगा उसके according वो question में बात करेंगे लेकिन अगर मैं कभी आपको कहता हूँ find A और B A और B मतलब आपको क्या निकालने है? A union B हम आपको कहा दें find A and B क्या निकालने है? A intersection B A और B का मतलब A union B होता है mathematics में और A and B का मतलब A intersection B होता है ठीक है जी? तो ये आपको पता होना चाहिए एक formula मैंने आपको बता दिया दूसरा formula है दूसरे formula में वो हमें कह रहा है यही formula है बैटे दूसरा भी मैं यही formula लेके चलता हूँ slight change के साथ number of element in A union B equals to number of element in A plus number of element in B कई बार ये formula हम यही पे रोग देते हैं तो number of element in A union B जो है वो होता है number of element in A plus number of element in B मैंने क्या नहीं लिखा इस formula में अगर देखा जाए तो मैंने क्या नहीं लिखा number of element in A intersection B ने लिखा तो number of element in A and B equal to number of element in A plus number of element in B कब जब हम कहते हैं A and B जो हैं वो disjoint sets है जब A और B कैसे होते हैं बैटे disjoint sets होते हैं यह देखो दूसरा formula यह देखा number of element in A and B equal to NA plus NB कब when A and B are disjoint जब A और B क्या होते हैं disjoint होते हैं disjoint का मतलब समझते हैं जो आपस में जॉइन नहीं होते जो आपस में जॉइन नहीं होते और जब दो सेट आपस में जॉइन नहीं होते इनको बोलते हैं इनको बोलते हैं दोनों आपस में जॉइन नहीं है तो यह दूर दूर हैं मालो यह A है मालो यह B है और अब मैं आपको बोलू कि जब बिटे द डे कुप को इंटी है उनकी जो एस्याइन होते हैं उनकी जो इंटरसेक्श्यु मतलब उन दोनों के पास कोई भी अलिमेंट कॉममन नहीं होता है क्योंद ऑन कभि आपको back के सब्सक्राइए मैंने आपको पढ़ाया भी था था कही इस ज्यूइंट sets and overlapping sets और मैंने क्या सिखाया था कि दो sets disjoint कब होते हैं जब उनकी intersection खाली set आजए फाई आजए तो उसने मुझे कहा है कि जब A और B disjoint होंगे और आपको पता है जब A और B disjoint होंगे इसका मतलब उनकी intersection जो होगी वो क्या होगी खाली होगी फाई होगी तो आप मुझे बताईए कि number of element in A intersection B इस case में क्या होगा फाई मतलब इस set के पास कोई भी element नहीं है ठीक है तो A intersection B के पास कोई भी element नहीं है तो मैं पूछ रहा हूँ N A intersection B N A intersection B का मतलब कि A intersection B के पास कितने element है तो भाई बताओ इस set के पास कोई element है नहीं जीरो तो बैटे जब A और B Disjoin होते हैं तो A intersection B के पास element क्या हो जाते है जीरो तो number of element in A plus number of element in B में से 0 गटा दोगे अब यहां से 0 गटा दोगे तो मतलिको ना 0 इसलिए नहीं लिखते हैं ठीक है वही formula मैंने आपको फिर से बताया है clear किया है मैंने formula आपको ध्यान होना चाहिए आपको तो जो उपर formula मैंने number one पे बताया उसी को याद करिए लेकिन कभी अगर हम आपको कह दें कि A और B Disjoin है A और B Disjoin है इसका मतलब उनकी intersection लिखा है यहाँ पे जो लिखा नहीं लिखा माइनस जीरो कोई मतलब नहीं उस चीज़ का बताये दूसरा formula भी clear हुआ ठीक है तो यह दूसरा formula पहले से ही निकाला गया है कोई बड़ी बात नहीं है इस formula में ठीक है जी तो मैं भी पहले कोई stress दे रहा हूँ और मैं बार बार आपको बोलूँगा कि आप यह कभी मत समझना अमूमन बच्चे क्या समझते हैं कि यह formula जो number one पे आपको formula यहाँ display कर रहा है maximum बच्चे यह समझते हैं कि यह formula किसके लिए A or in B के लिए नहीं यह formula A or in B A intersection B A और B में है कि इन में से तीन चार चीज़ी हैं यहाँ पे total कि इन में से तीन पता हो तो हम चौती चीज़ निकाल सकते हैं ठीक है तो यह पहले दो formula बताए हमने उसके बाद next formula एगटे number of element in A difference B अब देखो A difference B की बात कब आएगी जब कभी किसी question में मैं आपको पताऊं क्या बोलूँगा find A and not B कभी मैं आपको बोल दूँ find A and not B तो आप लिखोगे A difference B मैं कहाँ दूँ find A what not B इसका मतलब भी same है A difference B है language का mathematics बन रहा है बिटा A and not B mathematics है A difference B A what not B mathematics है A difference B ठीक है मैं कभी language में लिखो find only A A के साथ B है लेकिन हम कहें find only A only A मतलब सिर्फ A सिर्फ A मतलब A लेकिन B नहीं A what not B A and not B लेकिन बोल आपको A and not B है A what not B की बजाए just बोल दे find only A इसका मतलब भी क्या है बेटे A difference B है क्योंकि बेटे अब आपको statement के question आएंगे statement में मैं कहूंगा कि मैंने A की बात की है मैंने B की बात की है मैंने जो भी बाते की होंगी और last में बोलो का find only A only A का मतलब mathematics क्या only A का A के साथ जो दूसरी चीज है वो नहीं लेनी है मालोब A के साथ दूसरी चीज बी है तो A difference B मैं कहादू find A and not B A difference B की ही बात कर रहा है मैं कहादू find A what not B A difference B की ही बात कर रहा है तो इन तीनों language का mathematics बेटा ये है A difference B clear हो गई बात जैसे मैंने कहा A और B का mathematics क्या है A union B मैंने कहा A and B का mathematics क्या है A intersection B उनी steps के उपर मैंने कहा A and not B या A what not B या only A का mathematics क्या है A difference B इसका formula बताता हूँ पहले तो आपको जो आता है उसकी बात करते है A difference B का मतलब क्या होता है A के element लिखने है and A वाले जो B में है वो नहीं लिखने है यही मतलब होता है A difference B को हम कैसे बोलते है A के element लिख दो पर A वाले जो B में हो मतलिखो A वाले जो B में है A वाले जो B में मतलब A के element जो B के साथ क्या हो चुके हैं common हो गया है वो मत लिखो तो इसे हम यू ले देते हैं number of element in A A के लिखो अगर उसमें से किसको छोड़ दो A वाले जो B में A वाले जो B में है मतलब common छोड़ दो A intersection B तो बेटे number of element in A difference B का फॉर्मूला क्या होता है number of element in A minus number of element in A intersection B ठीक है जी मैं यह उगली को तदा number of element in B difference A की बात है अगर मैंने कहा दिया number of element in B difference A क्या बोला number of element in B difference A वही बात आप बताईए कि A का मतलब क्या है B difference A B के element लिखने हैं पर B वाले जो A में हैं वो नहीं लिखने हैं यही मतलब होता है B के लिखने हैं पर B वाले जो A में हैं वो नहीं लिखने हैं यही बोलते हो ठीक है यह language क्या आईए होगी कि आप B difference A की बात करोगे बेटा language आईए होगी find B what not A क्या language आई होगी find be what not a यह find be and not a यह तीसरी language की असर की है find only be मैं बोल दू find only be मैं बोल दू find be what not a यह मैं कहा दू find be and not a सब का मतलब b difference ए और b difference a के element लिखने है तो बताईए जी b difference a का मतलब क्या होता है b के element लिखो लेकिन b वाले जो a में उनको छोड़ दो b के लिखने है पर b वाले जो a में वो नहीं लिखने है तो number of element in b में से किने छोड़ दो b और a के common a intersection b लिख दो भले ही आप b intersection a लिख दो क्योंकि a intersection b और b intersection a a की बात होती है committative property मैंने कहीं आपको बताई थी intersection में कि a intersection b निकालो या b intersection a निकालो दोनों आपको बिटा same result देते हैं clear होगी बात तो अब तक मैंने आपको तीन formula के उपर stress नहीं है ठीक है जी तो यह तीसरा और चोथा formula भी बता दिया बिटे मैंने आपको third or fourth में एक में मैंने कहा find number of element in a difference b number of element in a dash and b dash number of element in a dash and b dash यह भी अच्छा formula है कि हम क्या बात कर रहे हैं यहाँ पर a dash and b dash इसने पहले and से पहले इसने union की बात की है तो पहले मैं union का बता देता हूँ यहाँ अच्छी बात यह है कि आपको यह सीखना है कि वही ऐसा क्या होगा कि आप यह formula लिखोगे a dash का मतलब क्या होता है a dash का मतलब होता है not a मैंने कहा था compliment का मतलब क्या होता है not a a dash का मतलब है not a b dash का मतलब है not b और union का मतलब होता है or तो बताइए क्या है not a or not b कभी हम आपको कहा दे find number of element in not a or not b क्या बोलते हैं, find number of element in not A or not B तो not A का mathematics है A dash और का mathematics है union और not B का mathematics है B dash और number of element का mathematics यह है तो यह जो मैंने चीज़ लिखी है, इसको क्या पढ़ोगे आप जिसे मैं अभी highlight कर रहा हूँ, गिरीन का दर में इसे क्या पढ़ोगे आप, number of element in not A or not B not A को हम A dash बोलते हैं, complement A का और not B को हम B dash बोलते हैं, तो इसका formula मैं आपको बता रहा हूँ तो सबसे पहले तो आपको यह चीज़ समझानी चाहिए थी कि भई, क्या language होगी कि आप यह लिखोगे, जब मैं कहा दूंग, find not A or not B ठीक है, तो इसका formula याद करिए, इसका formula याद करने के वज़ाए समझीए आप ठीक है, number of element in A dash union B dash, ठीक है, A dash union B dash आपको कुछ याद आरा होगा, A dash union B dash कल ही मैंने बताया था आपको दिमारगन law, तो A dash union B dash को आप A intersection B का dash बोड़ सकते हैं, दिमारगन law का सिखाया था, A dash union B dash किसके बराबर होता है, A intersection B का dash, होता है रहे की नहीं, होता है, अगर होता है, तो लिखो फिर इसको, तो इसे मैं क्या लिख सकता हुँ बेटे आपके लिए यूनिन बी डैश को लिस्कता हूँ A and B का डैश A डैश यूनिन बी डैश किसके पराबर होता है A intersection B का whole डैश लिख सकते न इस तरह से तो यह इस step को मैंने यह कैसे लिखा है को पूछे तो डिमॉर्गन लो अगलत से पर बिटे आपके पास N तो वैसे लिखा और A इंट्रसेक्शन B का डैश आपको दो लेक्चर पहले मैंने कहा था कि किसी भी सेट का डैश का डैश का डैश मतलब कम्प्लीमेंट A का कम्प्लीमेंट क्या होता है यूनिवर्स डिफरेंस ही होता है ना किसी भी सेट का कम्प्लीमेंट क्या होता है यूनिवर्स डिफरेंस डैट सेट और यहां किसके कम्प्लीमेंट की बात हो रही है जिसे मैं रेड कलर में हाईलाइट कर रहा हूँ यहां बताओ किसके कम्प सिसह रही किने मैं आपको बजहित ins1 7 कि याद करो हूं और मैं समझा रहूं इस STEP कैसे लिए इमर्गन और इस स्टेप से मैंने यह सबतल किसे लिखत कंप्लिमेंट की डैफिनिशन और ब्रैकेट खोल दो अ कि multiply कह लो तो number of element in universe minus n ने दोनों को multiply कर गी आपकी भाशा में तो number of element in universe minus number of element in a intersection b तो बेटे आपका final formula अप प्रूब हो चुका है तो अगर आपको के पूछे number of element in a dash union b dash इसके बराबर होता है तो आप बोलोगे number of element in universe minus number of element in a intersection b लेकि मैं चाहूंगा कि आप इस formula को याद ना करें बिल्कुल याद ना करें आपको अगर paper में सामाता है तो आप इनी step के उपर 4 step बना के यहां तक पहुंचें ठीक है बाकि एक चीज़ मैं बता दूँगे ऐसा नहीं है कि मैंने ये formula बताया है तो इस question में यही लगेगा बहुत से तरीके होते हैं और हमार तरीके से आपको काम करना सिखाएंगे फिलाल बड़े basic formula जो है वो मैं अभी आपको सिखा रहा है इस formula को कैसे किया हमने और कब यह जरूर्च पढ़ेगी क्योंकि क्या ऐसी language आएगी कि आप इसकी बात करोगे तो क्या लिखाता है मैंने a- union b- a- का मतलब क्या होता है not a b- का मतलब क्या होता है not b ठीक है और union का मतलब होता है और इसका यह एक और formula है number of element in a- intersection b- ऐसी क्या language होगी question में कि आपको यह लिखना पढ़ेगा क्या होगा इसकी language बनाते है a- का मतलब एटे not a ठीक है intersection का मतलब क्या होता है and और b- का मतलब not b कही बार वह मुझे कहा देगा find not a and not b उसने आपको a दिया होगा उसने आपको b दिया होगा उसने union दिया होगा intersection दिया होगा कुछ भी दिया होगा लेकिन बोलेगा यार क्या पता करो not a and not b पता करो अब आपको पता है not a का मतलब क्या होता है mathematics में a- and का मतलब क्या होता है intersection और not b का मतलब क्या होता है b- लिखा भाई मैंने ये सब कुछ अरे भाई लिखी है चीज और अब इते formula याद करते है याद क्यों करना है समझते हैं हम लो वही पहले आप dimorgan लगा दो कली बताया था a- intersection b- का dimorgan क्या होगा a union b का whole dash क्यों बताया था dimorgan law आपको a- intersection b- को आप a union b का whole dash बोल सकते हैं तो ये dimorgan law से लिखा है और मैं बता रहा हूँ बार बार आपको और भी तरीके हैं ठीक है अगर ये compliment का तरीका use ना करना हो तो हमारे पास और भी वे हैं question में हम वो भी बताएंगे पर फिलाल basic सीखो अगला step number of element in a union b का dash dash मतलब compliment पहले compliment की definition लगा हो और किसी भी set का compliment क्या होता है universe that universe difference that set और यहां किसके compliment की बात हो रही है a union b के compliment की बात हो रही है तो कहले लिखूंगा मैं universe difference a union b ठीक है और अगला step आ गया number of element in universe minus number of element in a intersection b आप एक मजदार बात देख रहे होंगे यहाँ पे मेरी language को अगर आप सुन रहे होंगे तो मैंने यहाँ इस step को पढ़ूँगा मैं आपके सामने तो इस step को मैंने पढ़ा number of element in क्या पढ़ा किसको सुनना number of element in universe difference number of element number of element के बार number of element in और यह bracket को पढ़ रहा हूँ universe difference a union b और इसे पढ़ा हूँ number of element in universe minus number of element in a intersection b आप बोलेंगे कर के रहे हो उपर के step में आप बोल रहे हो universe difference a union b और यहाँ बोल रहे हो number of element in u minus number of element in b एक step उपर आप minus ना बोल के difference बोल रहे हो और एक step नीचे आप difference ना बोल के minus बोल रहे हो वोगर कर रहे हूँ आप समझ सकते हैं दो सेट होते हैं तो सेट के बीच में मार क्रों हो नहीं हो और यह को आ पंद दुद को तरह है पर अगले सेप में पर इस-डिफरेंस बोल रहा है तो नहीं है मैं माइनस बोल रहा हूँ क्योंकि A एक सेट है B एक सेट है और सेट के बीच में माइनस नहीं बोलता हूँ और N A का मतलब किया है जो A चाहित है उसके पास जो एलिमेंट है और जो एलिमेंट है वो तो सेट नहीं है बड़े basic से formula मैंने अभी तक आपको बताएं है पहले तो आपको ये clear होना चाहिए ये तो आप देख रहे होंगे कि मैंने एक diagram जो बनाया है ये तो just एक diagram बनाया है आपको पढ़ा रखा है ये मैंने universal set बनाया है ये मैंने A set बनाया है ये मैंने B बनाया है A को मैंने यल्लो से किया है B को मैंने थोड़ा डार किया है ब्राउन कलर में और उनके common को मैंने थोड़ा blue shade दिया हुए ठीक है जी तो यह कोई बड़ी बात नहीं मैंने बताई है तो सबसे पहले तो आपको यह formula आने चाहिए सबसे पहले कुछ चीज़ों का meaning clear होना चाहिए कभी हम आपको बोल दें A और B mathematics क्या होगा A union B कभी हम आपको कह दें A and B mathematics क्या होगा A intersection B कभी हम आपको कह दें A and not B A and not B क्या लिखोगे A and not B यह भी लिख सकते हैं ठीक है A and not B यह आप यह भी लिख सकते हैं इस दोनों चीज़ हैं ठीक है हमें कह रहा है आपको कही तरीके आ जाते हैं कई बच्चा लिखेंगे A and not B यह लिख देंगे क्या गलत लिखा है क्या मैंने तो नहीं सिखाया पहले पर क्या गलत लिखा है A and not B not B को B dash बोल देते हैं यह यह भी कह सकते हैं A difference B A difference B का मतलब भी होता है A and not B A के लिखने हैं पर A वाले जो B में हो नहीं लिखने हैं बलब B के नहीं लिखने हैं पर A के जो B में हो भी नहीं लिखने हैं इसका मतलब भी A and not B है इसका मतलब भी A and not B है अस्तर देंगे ठीक है जी तो दोनों A की बात है clear तो ये तीसरा formula हमने आपको बताया इसी में अगर B and not A हो जाए तो ये सारा उल्टा लिख दीवा ठीक है जी तो ये language से ही हम formula बना लेते हैं और बाद में आप देखोगे कि A की formula को कही तरह से हम लिख भी पाएंगे तो ये था A and not B अब कोई आपको कह दे find not A और not B क्या find करना है आपने not A और not B कि not A और not B निकालना है तो not A not A a dash और मतलब union not B b dash तो ये इसकी बात हो रही है ये उसकी language है not A और not B और ये उसका mathematics से sets की भाशा में not A मैंने कल बताया था आपको कि complement का मतलब ही क्या होता है किसी भी set की complement का मतलब क्या होता है not not A a dash लिख दिया और union लिख दिया not B b dash लिख दिया वो आपको कहा दे not A and not B अब मैंने and लिख दिखा है not A का मतलब लिटे a dash and का मतलब intersection not B का मतलब b dash तो ये चीज़ें सबसे पहले आपको पता हुए और भी बहुत सी language आने वाली है पर फिल हाल ये जो पार्ट्स language है ये तो कम से कम clear हों आपको कभी हम क्या दें A or B A union B A and B मतलब A intersection B A and not B या A but not B या only A इंसर का मतलब है A difference B या A intersection B complement not A or not B not A का मतलब A dash union B dash not A and not B A dash intersection B dash ये आपको मालूम होना चाहिए कम से कम आपको question स्टार्ट करने से पहले ये चीज़ तो पता होनी चाहिए मैटे union को कई बार हम यू भी लिख देते हैं कभी हम कहा देते हैं at least ये at least letter शायद कल भी कहीं यूज किया था मैंने at least one ठीक है at least one at least one का मतलब मैंने आपको क्या सिखाया था at least one का मतलब होता है greater than equal to one एक या एक से ज्यादा तो पिटे कभी हम कहा दें कि किसी set के पास चलो ये question के बीच में मैं बात करूँगा ऐसे आपको भी यहाँ समझाऊंगा जोड़ा मुश्किल लगेगा लेकिन ये मैं आपको at least का meaning बताऊंगा कि at least भी जो है union में ही आपका convert करेगा चलिए इसे question में मैं discuss करूँगा तो आपको ये जो मैंने 4-5 formula बताए है मेरे खेल से clear होगे होगे इसके based बड़े ही simple question अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ बहुत ही simple problem बताने जा रहा हूँ अभी मैं आपको तो ये question है बोलता है if x and y are two sets such that nx 17 मेटे confused तो नहीं हो रहे nx मतलग कि number of element in x x set में उसने आपको 17 element दिये है y कोई set होगा उसमें उसने आपको 23 element दिये है देख रहे न x में कितने element है 17 y में कितने element है 23 number of element in x union y पैटे n x union y का मतलग इसे read करना हो तो number of element in x union y कितने हैं पैटे 38 है और क्या find out करना है आपको number of element in x intersection y आपको पता करना है आप देखिए अब a और b की बजाए मैंने आपको कहा था a और b तो हमारे भी होए ना ना उनको नाम को बदल सकता हो तो इस question में उसने आपको कहा है कि x कोई set है उसके पास 17 elements है element नहीं भी है पर इतना कहा है कि उसके पास 17 element है number of element 17 है यह नहीं कि उसके पास एक ही element है 17 नहीं n x मतलब number of element in x x एक set है जिसके पास 17 element है y एक set है जिसके पास 23 elements है और उनके union x और y के union के पास 38 element है तो बोल रहा है बताओ उनकी intersection के पास कितने element है कितनी चीज़े हैं यहां पर देखी जाए तो चार एक X है, एक Y है, एक उनका union है और एक उनकी intersection है और मैंने आपको एक पहला formula बताया था कि चार चीज़ों में formula होता है A, B, उनका union और उनकी intersection और मैं question कैसे form करूंगा A, B, union, intersection, चार चीज़े हैं मैं कोई तीन चीज़ें बता दूँ और चौपी आपसे पूछ लूँगा यहां A और B की बज़ाए X और Y है मैंने आपको X दिया है, मैंने आपको Y दिया है मैंने आपको union दिया हुआ है और मैंने आपसे क्या पूछा है, बच्चो intersection पूछा है क्या पूछा है, intersection पूछा तो solution के according हम सबसे पहले दिखें कि given number of element in X कितने है 17, number of element in Y कितने है 23, number of element in X union Y दिये हैं, उसने हमें 38 कितने दे रखें है 38, और number of element in X intersection Y उसने हमारे से पूछे formula we know हभी बताया formula हमने number of element in X union Y किसके बरावर होता है वहाँ A और B में बताया था यहाँ मैं X और Y में लगा रहा हूँ number of element in X union Y equals to number of element in X plus number of element in Y minus number of element in X intersection Y बेटा क्लियर तो number of element in X union Y क्या बता रहा हूँ number of element in X union Y किसके बरावर है number of element in X plus number of element in Y minus number of element in X intersection Y union के element मुझे पता है X के element पता है Y के पता है और intersection के निकाल हूँगा भरो तो union के कितने element है भाई 38 union के निचे 38 X में कितने element है भाई 17 Y में कितने element है 23 और intersection के आपको find out करने 38 और आपको पता है 23 plus 17 23 और 7 30 और 10 40 तो यह 40 है यहाँ के जाके 20 30 37 40 एक मिनिट यूनियन में element कितने है 38 23 7 ओके intersection के निकाल है ठीक है तो यह 40 हुओ न 38 minus 40 equals to minus number of element in X intersection Y 38 में से 40 गया भाई माइनस 2 equal to minus number of element in X intersection Y दोनों सेट से minus काटा तो number of element in X intersection Y कितने आगे बेटा 2 आगे तो X intersection Y में कितने element आगे बेटे 2 element आगे क्लेरा भाई तो क्या था यह question कोई यह formula union का ही था मैंने union वाला ही फ़रान लगाया लेकिन मैंने union दे दिया X दे दिया Y दे दिया X union Y दे दिया रखते X intersection पोच लिया X intersection Y पोच लिया ठीक है तो यह नहीं कह सकते की union का formula है अरे यह 4 चीज़ों में formula है 4 में से 3 वो बता देगा कोई भी 4 चीज़ निकालने का बोल लेगा चार सो लोगों का एक ग्रूप है कितने लोग हैंगी ग्रूप में 400 पीपल है फिर कहते है 250 कैन स्पीक हिंदी हिंदी का नाम मैंने एच रख दिया बोलता है 250 चार सो लोगों का एक ग्रूप है उसमें से जो हमने सर्वे किया है तो हमने पता लगा है कि जो 250 लोग जो है वो हिंदी बोल सकते हैं 200 कैन स्पीक इंग्लिश और 200 लोग जो है 200 परसन जो है वो इंग्लिश बोल सकते हैं हमें कह रहे How many people can speak both Hindi and English both Hindi and English Hindi का नाम मैंने H रखा है and क्या होता है बेटे intersection और English का नाम मैंने E रखा है तो बेटे 400 लोगों के उपर हमने सर्वे किया मतले ग्रूप में 400 लोग हैं उसमें से 250 परसन जो है वो हिंदी बोल सकते हैं 200 परसन जो हैं वो English बोल सकते हैं और हमें वो लोग बताने हैं जो Hindi and English बोल सकते हैं बोत Hindi and English Hindi का नाम मैं H रख दू English का नाम मैं E रख दू और and का मतलब intersection होता है तो मैं क्या निकालना है समझे अब जरा इस question में जो important है वो सुनो इस question की अगर बात करें तो इस question में आपको मैंने पहले कह दिया कि Hindi वाले लोगों को हम H बोल देंगे जो Hindi वोलते है Hyunh Ass रख देंगे जो English वोलते है उनका नाम तो मैंने Hindi वाले लोग बताएं दिया उसने 250 मैंने इंग्लिश वाले लो बताएं 200 ठीक है English वाले कितने बताएं 200 और हमने आपसे कौन से पूछे हैं بटे बताइए हमने कौन से पूछे मेरे का आपको जो फॉर्मूला होता है वो कितनों नहीं होता है उस्का जाता होता है लेकिन उसने बात बोली है कि 400 जो लोग है न ध्यार समना को 400 लोगों को जब हमने सर्वे किया तो पेटे हम यह मान के चलेंगे कि 400 लोग जो हैं वो कोई ना कोई भाषा जो जानते ही होंगे चाहे हिंदी चाहे इंग्लिश चाहे दोनों तो बेटा जो total होता है न जो survey होता है आपको मैं important बात ठिका रहा हुँ यहाँ पे कि जो survey दिया होता है मैंジ जो total survey होता है जैसे 400 के उपर बात हो रही है तो उस survey को या तो हम union लेते हैं क्या लेते हैं union यह कई question में union नहीं लेकर उसे universe लोगा कि जो टोटल सर्वे होगा आप देखना उसे अमूमन हम लोग यूनियन लेंगे और कुछ क्वेस्टन ऐसे भी आएंगे ज़त मैं टोटल सर्वे को यूनियन न लेके क्या लूँगा यूनिवर्सल सेट मानूँगा वो कब मानूँगा कैसे मानूँगा मेरी चंता है आपकी चंता नहीं है आपकी चंता एक ही है कि जो सर्वे उसे क्या माना जाता है तो बताएए सिंपल भाशा में मैं आपको बोलूँ मैंने चाड़ सो लोगों के उपर सर्वे किया बताएए क्या होगा आप बोलेगे तो यह यूनियन होगा या ये क्या होगा यूनिवर्स होगा आपकी चिंता ये है कि आपको ये पता हो ना ची कि सर्वे को हम क्या मानते हैं या तो यूनियन मानते हैं या यूनिवर्स मानते हैं मैं अमूमन यूनियन माननूंगा और जिस question में मैं union की बजाए universe माननूंगा वो मेरी चिंता है कि मैं कैसे समझा हूँगा चलिए तो आपने इस question में 400 लोगों पर survey किया तो मैंने 400 को क्या मान दिया union 400 को मैंने किसका union मानना या किसका question हो रहा है हिंदी English का question हो रहा है तो बटे मैंने 400 को H union E मानना इसका मतलब समझे कि क्या हुआ इसका मतलब यह है कि बच्चो मैं यह मान के चल रहा हूँ इस question में कि 400 का 400 परसन जो है वो कोई ना कोई भाषा तो जानता है H union E का मतलब समझाना जा रहा मुझे आप एच वाले भी ले लो और जो दोनों में उसको भी उठा लिया इसका मतलब simple भाषा में यह हुआ कि मैं मान के चल रहा हूँ जो 400 परसन जिसकी उपर survey किया है वो कोई ना कोई भाषा तो जानता है चाए Hindi जानता है चाए English जानता है चाए दोनों जानता है तो यह मान के चल रहा हूँ कि जो survey वो बतलब survey में जो लोग है 400 के 400 जो लोग है को कोई न कोई भाषा अवश्य जानते है यहां मेंशन ही कुछ नहीं किया है जब कुछ मेंशन नहीं किया होगा तो हम मान के चलेंगे कि भई सर्वे को मान के चलेंगे कि सर्वे में मतलब जैसे यहां हिंदी जानते हैं English जानते हैं, दोनों बाले बताओ और सर्वे 400 पे हुआ है, तो सर्वे को मैंने क्या मान लिया कि भाई, 400 का 400 परसंट कोई ने कोई भाषा तो जानता है अमान लीजे मैंने एक लाइनी आलिफदी होती कि भाई, सर्वे मैंने 400 लोगों पे किया है उसमें से 250 लोग हिंदी जानते हैं, 200 लोग इंग्लिश जानते हैं और 10 लोग ऐसे हैं, जो कोई भी भाषा नहीं जानते हैं 10 लोग, मैंने कहा होता तो, कि 10 लोग ऐसे हैं, जो कोई भी भाषा नहीं जानते हैं पेटे जब मैं आपको यह कहारा हूँ कि 10 लोग ऐसी हैं जो कोई भी भाषा नहीं जानते इसका मतलब इसका मतलब क्या आप 400 को H UNE लिख सकते थे फिर आप 400 को H UNE नहीं बोर सकते थे क्यों? क्योंकि H UNE का मतलब क्या है अगर मैं H UNE को 400 बोर रहा है इसका मतलब क्या है कि 400 का 400 person आपने Hindi, English में involved कर दिया है कि 400 का 400 person कोई नहीं भाषा को जानता है लेकिन अगर मैं कहूं 400 पे मैंने सरवे किया H इतने जानते हैं Hindi इतने जानते हैं English इतने जानते हैं 10 लोग ऐते हैं जो कोई भाषा नहीं जानते हैं योगा कोई भाषा नहीं जानते हैं इसका मतलब जाके टार्स कोई भाषा नहीं जानते हैं तो यूनियनमें प्रीन आएंगे और उस केस में पर और हुए उसे में युनिवर्ष बोलोगा समझ लगी मेरी बात कलेर हुई बात लेकिन जब ये mention किया हो तब तब की बात है जब मैं बोलूँ कि 400 पर मैंने survey किया और 20 लोग ना हिंदी जानते हैं ना इंग्लिश जानते हैं तो आप बोलेंगे 20 कोई भी बाशन ने जानते हैं इसका मतलब 380 लोग जो है H Union E में होंगे और जो 400 आप बोल रहे हो वो H Union E नहीं होगा वो Universe बन जाएगा समझ लगी जी बात लेकिन यहां तो question बहुत easy था यहां तो उसने कोई बड़ी बाते की नहीं थी इस question की अगर बात करें तो बटे question क्योंकि अभी नए question है नहीं चीज़ें यहां तो समझा रहा हूँ मैंने जस इस question में कहा कि 400 लोगों पर मैंने survey किया 250 speak Hindi 200 can speak English and you have to find both Hindi and English उसने तो कुछ नहीं बोला है कि इतने लोग कोई भाशा नहीं जानते मतलब मैं 400 को मान के चला कि 400 का 400 person कोई ना कोई भाशा जानता है तो मैं मान लूँगा कि जो हिंदी वाले लोग है उनका नाम मैंने उनके set का नाम मैंने h रख दिया जो English वाले उसके set का नाम मैंने e रख दिया तो number of element in h कितना आ जाएगा number of element in e h में 250 थे e में 200 थे और जो 400 था उसे मैंने union मान लिया है क्यों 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 मैं मान के चल रहा हूँ कि 400 का 400 person कोई ना कोई भाशा जानता है और आपको h intersection e निकालना है फिर वही बाते हैं एक h है एक e है एक union है और intersection निकालना है formula वही एक ही formula याजिए तक चल रहा हमारा we know number of element in h union e equals to अब मैंने सिखाया था a और b में पहले question x और y में लगा अब तो कि हिंदी इंगलेश है था मैंने उनको h और e कर दिया आपका दिल करता है तो आप बोल दो हिंदी बालों का नाम a रख दो English बालों का नाम b रख दो formula a और b में चला जाएगा 400 लिख दिया h में कितने हैं 250 e में कितने हैं 200 minus h intersection e के निकालने है और 200 और 250 और 200 450 तो 4 में से 450 गया तो minus 50 is equal to minus number of element in h intersection e minus minus कट किया तो number of element in h intersection e कितना आ गया 50 तो बैटे 50 लोग ऐते हैं उस group में जो दोनों भाषा जानते हैं हिंदी भी जानते हैं and English भी जानते हैं तो यह देख लिजे 50 आपका क्या आया हुए answer अगर आपको paper में करना है वैसे मैंने आपको करके दिखाया विल्कुल जैसे मैंने करके दिखाया ऐसे चलता है otherwise आपने लिखना है तो number of people who speak Hindi जिसको NH बोला 250 number of people who speak English NE 200 total number of people total number of people को मैंने union ले दिया 400 meaning समझाया है मैंने हर question में मैं समझाऊंगा यही एक important चीज है कि जो total survey होता है उसे किसी question में union लेंगे और किसी question में हम universe लेंगे थोड़ा सा इस question में बताया है next में भी बताऊंगा तो number of people who speak who can speak both English and Hindi मतलब English and Hindi मतलब H intersection E तो यह आपकी चीजें चार लाइन ने तो आपकी given होती है ठीक है फिर formula लगा दिया we know number of element in H union E equal to number of element in H plus number of element in E minus number of element in H intersection E और बेटे यह फिर values भरी हैं और यहां से H intersection E हमने निकाला है तो हमने यह बता दिया कि 50 people ऐसे हैं जो बोथ Hindi and English पढ़ सकते हैं Hindi and English और end का मतलब तो बाबको clear हो चुका है clear हुआ यह भी सामामे next question है next question में हम आपको क्या बोल रहे हैं बोलता है in a group of 70 people 70 people 70 लोगों का एक group है उसमें से कैसा है 37 like coffee उसमें से 37 लोग जो हैं वो coffee पीना पसंद करते हैं 52 like tea और 52 परसन जो हैं वो चाए पीना पसंद करते हैं आगे सुनना and each person like at least one of the two drink important line आए यह important line दिये ठीक है और आगे how many people like both coffee and tea चलिए जो दी है सबसे पहले 70 लोगों पे मैंने सर्वे किया 70 लोगों पे मैंने सर्वे किया और जो सर्वे होता है आप बताए सर्वे क्या होता है या तो बेटे जो question है question में जो चीज़ें हैं और इस question में क्या चीज़ें हैं पहता हो 37 like coffee 52 like tea coffee वालों का नाम मैं C रख देता हूँ और टी वालों का नाम जो चाय पीते हैं उन्का नाम मैं टी ही रख देता हूँ थीक है तो सर्वे क्या होता है पहले मुझे यह बताओ सर्वे क्या होता है या तो coffee union tea होगा कॉफी युनियंटी होगा, सी युनियं, टी होगा, स्वारी, कलेखे भी, सरवे या तो सी और टी का युनियं होगा, या सरवे जो है वो युनिवर्स होगा, अभी मुझे कुछ नहीं पता, किसी ने मुझे बोला वह, 70 लोगों पर मैंने सरवे किया, बताओ, उसमें से 37 है दो चीजों में से एक चीज होगी या तो सर्वे को आप क्या लोगे कॉफी यूनियन टी लोगे या इसे यूनिवर्स में लेंगे अभी आगे कॉस्टन पढ़ते हैं फिर क्लेर होगा उसके आगे बहुत बड़ी बात लिख़ी है एड़ेश परसन मतलब जो भी लोग नृए कितने परसन पर आपने सर्वे किये यह बहूता है इच परसन लाइक ऐट लीस्ट वप यू किया और फ़ोटा है हर परसन सब 70 लोगों पर अपने सर्वे किया और वो खुद कह रहा है कि हर परसंट यह परसंट नकिसे कम एक द्रिंग तो पसंद करता है 70 लोगों पर आपने सर्वे किया और अपुद कह रहे हो कि हर परसंट सेवंटी परसंट गैसे 70 जो है at least one of the two drink पसंद करते है at least one at least one मतलब एक या एक से ज़्यादा और एक से ज़्यादा यहां को पचास तो है नी दो ही drink है एक coffee और एक tea है चाहिए और वो खुद कह रहा है कि हर person 70 लोगों पर आपने survey किया और हर person जो है वो at least one of the two drink पसंद करता है टी या दोनों पसंद करते हैं तो जो 70 होगा बेटे वो coffee union tea होगा समझ लगी बाद और यह नहीं भी लिख्यों की line मालो यह line जो है each person likes at least one of the two drink तब भी मैंने 70 को C and T ही मानना था फिर मैंने खुद मान को चलना था कि 70 के 70 लोग कोई ना कोई ड्रिंक तो पसंद करते हैं पर इसने इस question में लिख रख की है यह line खुद कह रहा है कि 70 लोगों पर सर्वे किया और हर person at least one of the drink पसंद करता है तो मतलब वो खुद कह रहा है कि हर person कोई ना कोई ड्रिंक तो पसंद करता है इसका मलब 70 के 70 लोग जो है या तो कॉफी पीते हैं या चाए पीते हैं या दोनों पीते हैं और इसी question में मैंने कही कहा अका कि 70 लोगों पर मैंने सर्वे किया 37 कॉफी पीते हैं 52 चाए पीते हैं दस लोग कोई भी ड्रिंक नहीं पीते हैं तो फीर क्या मैं 70 को CUNT बोल सकता थो 70 को CUNT बोलने का मुज़ोंאת 70 के70 लोग कोई नहीं कोई ड्रिंक तो पिते हैं लेकिन मैं कहां दून 10 लोग कोई भी ड्रिंक नहीं पीते हैं नमें से तो फिर आपका CUNT कितना होता 60 होता तो 70 को 2008 में आप or universal बोलते तो मैं मान के चला भई कि 400 को 400% कोई ना कोई भाशा तो बोलता है और यहां उसने 70 पे सरवे किया और कैसा खुद कहा उसने कि 70 के 70% कोई ना कोई ध्रिंक पसंद करते हैं तो कभी उन लिख देता है कभी नहीं लिखता है तो हम सरवे को अमूबन मैं कह रहा हूँ यूनियल लेते हैं और कभ आपको यूनिवर्सल मानना है वो क्वेस्टन बताएगा जब मैं कहा दूँगा भई सरवे इतने पे किया लेकिन इतने कुछ भी नहीं करते हैं तब वो फिर यूनिवर्स में जाएगा ठीक है तो सी उनिटी आपको 70 मिल गया है सी में कितने अलिमेंट है भई कॉफी कितने पसंद करते हैं 37 कितने पसंद करते हैं 52 और आपको कौन से बताने हैं जो दोनों पसंद करते हैं सी एंड टी ये आपका ग्वेस्टन मारक है तो बैटे C unit T आपको पता है, C आपको पता है, T आपको पता है और intersection निकालनी, तो क्या मुश्किल सम होगा मुझे बताइए ठीक है, इन question में समझाने में वक्त लग रहा है, अदरवाई तो कुछ भी नहीं है तो देखिए let, उसने का C denote the set of people who like coffee, T denote the set of people who like tea उसने काया कि C वो लोग है जो coffee पसंद करते हैं, T वो लोग है जो चाए पसंद करते हैं, set उनका तो number of people who like coffee, N, C, 70 दिया है, number of people who like tea, N, T, 52 दिया है number of people who like at least tea और coffee, मतलब union, 70 दिया है, और intersection आपको find out करना है तो यह C unit T का formula, मैंने A और B में सिखाया था, A question में X और Y में लगा, इससे previous question में H और E में लगा अब coffee और T थी तो CT में, तो C unit T में लग गया, तो number of element in C unit T, पता है number of element in C plus number of element in T, minus number of element in C intersection T, values भरे वेटा, यह तो असान है और C intersection T में आपके पास 19 लोग आगे, मतलब 19 लोग ऐसे हैं, जो coffee भी पीते हैं, and चाए भी पीते हैं clear हुआ, तिन questions को जड़ा ध्यान से आप करिएगा, ठीक है, थोड़ी नई चीज़े हैं आपके लिए, ठीक है, हर question में हम आपको बताएंगे थोड़ी से ध्यान से करने वाले यह समय, तो आज के लिए इतना करते हैं, बाकी next lecture